नमस्कार दोस्तों, आज मैं अपनी इस वीडियो में तुलसी पत्ता का काढ़ा बनाने जा रही हूँ, जो सर्दी खांसी जुकाम में काम आते हैं और हमें बहुत सारी बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं। इस काढ़ा को आप कुछ दिनों तक बॉटल या कंटेनर में सेव करके रख सकते हैं, जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं।
टेस्टी काढ़ा।
सबसे पहले हम काढ़ा बनाने की सामग्री रख लेंगे। तो काढ़ा के लिए मैंने यहाँ तुलसी पत्ता रख लिया है, इसे धो के साफ कर लिया है, और एक इंच अदरक लिया है, तीन इलायची है और ये पांच लौंग रख लिया है, और ये सात सात आठ है गोल मरीच, खड़ा गोल मरीच, और ये दो तेज़पत्ता, और ये दालचीनी है और बड़ी इलायची। तो इस सबको मैंने रख लिया है और अब हम इसे क्रश कर लेंगे। पानी गर्म होने के लिए रख देते हैं। तो मैं इस गिलास से एक गिलास पानी रख रही हूँ। जब तक पानी गर्म होगा तब तक हम सारे इंग्रेडिएंट्स क्रश कर लेंगे। और अब हम अदरक को भी क्रश कर लेंगे। अदरक भी डाल दिया और इसी के साथ हम ये तुलसी पत्ता डाल देंगे। अभी इसे मैं हाई फ्लेम पे रखी हूँ, जल्दी उबलने लगे इसके लिए। काढ़ा को उबलते हुए काफ़ी समय हो गया, तो अब हम इसमें थोड़ी सी सेंधा नमक डालेंगे, काला नमक, और इसे अच्छे से मिला लेंगे और मिला के गैस हम बंद कर देंगे। काढ़ा को मैंने गैस बंद करने के बाद पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था और अब मैं इसे छान लूँगी गिलास या कटोरा में। और अब हम इसे, ये हो गया है, ये देखिए। आप भी मेरी इस रेसिपी को ट्राई करें और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, thanks for watching. और इस काढ़ा को आप आप इस बचे हुए सामग्री में फिर से एक बार काढ़ा बना सकते हैं या फिर चाय में इसको इस्तेमाल कर सकती हैं, मसाला चाय बनाने के लिए।